और नए राशन कार्ड को लेकर लोगों में काफ़ी असमंजस है। वार्ड पार्षदों के लिए मुश्किलें बन चुकी है। जीविका और एनयूएलएम के द्वारा जो सर्वे किया गया था, उसमें कई गड़बड़ियाँ हुई हैं और वार्ड पार्षद लगातार अपने क्षेत्र के जनता के लिए कार्ड सुधरवाने के लिए प्रयासरत हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि इतनी बड़, बड़ी गड़बड़ी हुई तो हुई कैसे? क्योंकि जिस तरीके से वार्ड पार्षदों को नियुक्त किया गया तो सवाल ये उठता है कि पार्षद प्रतिनिधि किस लिए हैं? सर्वे के दरमियान कई तरीके की त्रुटि देखने को मिला कि जीविका पूरी तरीके से सर्वे नहीं कर पाई। और आज स्थिति यह है कि कहीं 500 कार्ड गया तो वहाँ से छिहत्तर कार्ड आया है 800 गया तो सैंतीस कार्ड आया है 500 गया तो 640 कार्ड आया है 700 गया तो 10 कार्ड आया, इस तरीके का आया है। उसके बाद कई नामों में भी त्रुटि हुआ है। तो आइए हम बात करते हैं वार्ड नंबर सैंतीस के जो पार्षद हैं, इनके राशन कार्ड लेकर इनके यहाँ वार्ड में क्या है जनता की राय और जनता किस तरीके से इनके ऊपर हावी है आए दिन इस इससे पहले भी इनके दरवाजे पर कुछ लोग पहुँचे थे और जमकर बवाल भी काटा था कि राशन कार्ड उनके यहाँ राशन आया वो दे नहीं रही। अब तो बात आ रहा है कि राशन कार्ड की समस्या, तो क्या समस्या है राशन कार्ड की आपके यहाँ?
मेरे वार्ड में राशन कार्ड की समस्या बहुत है। अगले बार चौदह तारीख को इतना बवाल हुआ कि लोग सारा पेपर में, मीडिया में हम सारा दिए थे न्यूज़ में। अब इसके कारण एक जीविका दीदी को सौंप दिया गया हर वार्ड में। जीविका दीदी आकर सर्वे नहीं की और आकर एक जगह मंदिर के पास बैठ गई, इनार के पास, और वहाँ पर जाकर ना सबको बुला ली। बुला के सर्वे की, ना वार्ड पार्षद को बताई ना किसी को। उनको सर्वे इसलिए दिया गया कि घर घर जाके गरीब को सर्वे करके राशन कार्ड बनाना है। मेरे वार्ड से सात आठ सौ राशन फॉर्म जमा हुआ, जिसमें मात्र चौंतीस गो राशन कार्ड का नाम आया, जिसमें एक महाराजा हता का है। और इतने लोग आके उग्र, इतने अगले बार भी जनता थे और इस बार भी आके लोग कह रहे कि क्या मैडम राशन कार्ड ना बनल, रउए फेंकवा देनी है, रउए कटवा देनी है। हम बोले जीविका दीदी को काम मिला है तो हमको क्यों आप बोल रही हैं? मुख्यमंत्री खाली पार्षदों को गाली सुनवाना चाहते हैं। एक तो वार्ड के पार्षद को बना दिए, उस लॉकडाउन भी हुआ, ना कुछ हालचाल पूछे ना कुछ विवरण पूछे, और उसके बाद वार्ड पार्षद को ही सब कुछ सुनना पड़ता है। जब जीविका को दिया गया है तो आप जीविका से सवाल किया कीजिए।
अच्छा ये बताइए, ऐसे स्थिति में दोषी कौन है? क्योंकि जिस तरीके से पार्षद के ऊपर लोग कई तरीके के आरोप लगा रहे, पार्षद ने कार्ड फाड़ फाड़ के फेंक दिया या सर्वे में नाम नहीं दिलवाया, तो क्या पार्षद का जिम्मेदार जिम्मे था राशन कार्ड बनवाना या जीविका और एन यू एल एम के द्वारा था?
नहीं नहीं, पार्षद के हाथ में कुछ नहीं था। हम लोग पार्षद हाथ पे हाथ धर के बैठे हुए हैं और सारा बात पार्षद को सुनाई नहीं, जीविका को दिया गया था। नगर आयुक्त साहब भी कह रहे हैं कि आप लोग भ्रष्ट हैं, आप लोग को ये काम नहीं सौंपा गया है, सारा पार्षद इससे वंचित है।
कैसे कह दिया नगर आयुक्त ने कि आप लोग भ्रष्ट है? तो ऐसे में
उनको विश्वास नहीं होगा, उनको विश्वास नहीं होगा जब भी तो बोले हैं। कुछ पार्षद भी बोले कि ऐसे ऐसे बोल रहे हैं नगर आयुक्त, ऐसे मेरे सामने तो बेचारा कुछ नहीं बोले हैं, मगर सुनने में आया है। और मेरा कहना है कि जीविका को सौंपा गया तो जीविका जवाब दे, वो क्यों नहीं दे रही है? मैं अपने दरवाजा पे जीविका का नंबर लिख दी हूँ तो कह रही है कि मैडम नंबर हटा दीजिए। क्यों मैं नंबर हटाऊँ?
आप जितना सर्वे की उतना क्यों नहीं राशन कार्ड दी? हाँ?
कितना सर्वे होता है आपके वार्ड में?
मेरा वार्ड में सात आठ सौ हुआ है, चौंतीस गो।
अब कितना आया है? चौंतीस उसमें भी कुछ गड़बड़ी है।
कुछ गड़बड़ी है। एक है महाराजा हता का। वार्ड पार्षद क्या करे, दिन भर वार्ड साहब पार्षद बनाया गया गाली सुनने के लिए। सारा समस्या वार्ड पार्षद को है, जबकि सारा मुख्यमंत्री जी वार्ड पार्षद से भी है।
और एक बात अभी फ़िलहाल अंत्योदय कार्ड जो पीला कार्ड है वो एक बहुत बड़ी समस्या है जो जिन कई वार्डों में ऐसा देखा गया कि अंत्योदय कार्ड जो था उसको बंद कर दिया गया है तो वो अभी राशन के लिए दर दर भटक रहे हैं लोग क्योंकि बताया जा रहा है पहले मिल रहा था अब नहीं मिला इस बार।
हाँ, वो नहीं मिल रहा है, वो भी मेरे पास आ रही हैं कि मैडम देखिए ना राशन हमारा नहीं मिलत। उसका भी समस्या बहुत बड़ा है, जिसकी इसके विषय में भी जानकारी देना चाहिए वार्ड पार्षद को। आखिर वार्ड पार्षद बना है किस लिए? ये कुछ भी जानकारी नहीं रहता, सिर्फ नली गली साफ कराइए हो गया। सारा टेंशन वार्ड पार्षद को, जितना विधायक जी को है, जितना सांसद जी को नहीं है, उतना जनप्रतिनिधि को है टेंशन। पूरे दिन भर वार्ड में लगे रहिए, कभी समस्या कभी वो समस्या, हर चीज़ अलग अलग दिया। पेंशन विकास मित्र को दे दी गया, जीविका को दे दिया गया राशन कार्ड बनाने के लिए। आप बात सुने वार्ड पार्षद, अरे वार्ड पार्षद किसी को खेत काटी है, हाँ किसी का कर्जा तो नहीं खाई है।
अभी क्या मांग करेंगे यदि?
मैं मुख्यमंत्री और मेयर और नगर आयुक्त से यही मांग करूंगी कि जनप्रतिनिधि को समस्या सुना जाए, उसका समाधान निकाला जाए। इसमें हम लोग की भलाई है और आपकी भी भलाई है, इस पर ध्यान दिया जाए। एक पार्षद है जो सारा आरा शहर का बोझ लेकर चल रहा है बहुत,
ये थी वार्ड नंबर सैंतीस के पार्षद सीता देवी जो विगत पे चौदह अप्रैल के इनके घर के ऊपर कुछ लोगों ने राशन घर में छिपाने का लेकर इनके घर पर हवा हवा हमला बोल दिया था। अब राशन कार्ड में त्रुटि हो चुका है जीविका दीदी और एन के जो सर, सर्वे कराया गया था उसमें काफ़ी अनियमितता देखी गई है और ये लगातार अपने स्तर से प्रयास कर रही हैं। क्योंकि जिस तरीके से इन्हें लगता है कि जनता इन्हें चुना है तो मुख्यमंत्री को कहीं ना कहीं पार्षदों पर वो भरोसा नहीं है कि उन्होंने हाँ बताइए।
और विपक्ष हावी रहता है, बोलता है कि हम ही करवा दिए वो करवा दिए, जबकि पूरी टाइम हम दिनों भर घर से बाहर निकल जाते हैं बारह बजे के बाद, कभी निगम कभी ब्लॉक। ब्लॉक में भी जाके पता कर सकते हैं कि वार्ड नंबर सैंतीस की सीता देवी आती है, चाहे निगम में भी। आए दिन हम जनता के काम लेकर
यानी चौतरफा पार्षदों के लिए मुसीबत बना हुआ है। एक तरफ़ विपक्ष हो गया दूसरी तरफ़ एन आम जनता।
हाँ, वो बिना मतलब सीधा सीधा पार्ष वार्ड में जनता है उसको बलगलाते रहता है कि सारा काम हम करवा रहे हैं, वो कुछ करवा रही है। मैं तो पूरा टाइम हम लोग को इतना झेलना पड़ता है कि हम ही जानते हैं। आ क्या है हम लोग का आमदनी, कुछ भी नहीं है। दिन भर हम लोग वार्ड में लगे रहते हैं, बेटा हम पति सब कोई, सब पार्षद का पैंतालीस सौ वार्ड पार्षद परेशान रहता है। मैं मांग करूँगी अपनी मेयर से, रूबी मैडम से कि इस पे सारा पार्षद को ध्यान दिया जाए, क्योंकि हम लोग उनको बहुत इज्जत करते हैं और सम्मान देते हैं। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग पार्षद, महिला पार्षद, जितने भी पार्षद हैं जीत कर आए, उस पर ध्यान दिया जाए, क्योंकि मैडम एक महिला का बात सुनेंगी। और सबको हम चाहते हैं, गरीब जितना भी गरीब है सबको राशन कार्ड।